प्रेंट्स मेरा नाम है अकाश राज और आप देख रहे हैं वानिनौल चैनल अश्च्राइब आप सब्सक्राइब है क्या वर्ट करता और इसकी क्या वर्ट होती है कि चलिए शुरू करते हैं हमारी आग्यान की वीडियो आप प्रॉलने ब्रेंगे ये असका बटन इसका मसला यह आ रहा है कि यह इसर ओन ही नहीं हो रहा इस यह गिज़र बेल्कुल डैडड डैस्प्स पोन नहीं हो रहा सबसे पहले हम लोग इसका सेल चेंज करेंगे सेल चेंज करके देखिने कि यह देखिए इसका हमारा सेल कुले गई है इसे कहते हैं पॉल्स इसके बाद एक टेज कास लीजिए सिद्धे मुई वाला इसे इसे खोई है यह आगया हमारा सेल अब इसे चेक करने का तरीका मैं आपको पताने जा रहा हूं इसे अच्छे तरीके से साफ करके आप लोग इसे वापिस लगाईए लेकिन यह चैक जो है थर्मस्टेट से बाहिर आके होगा ऐसे नहीं होगा इस यह आप देख सकते हैं मैंने इसे वापिस लगा दिया अब हम इसे सिर्फ टीस सेकंड के लिए चैल को दबा के गरम करेंगे यह देखिए हमारा सेल बैठ ही नहीं रहा है इस पर इस इतना मर्जी गरम कर ले यह सेल क्लिक ही नहीं हो रहा है मतलब यह हमारी जो वाइल है यह खराब है अब हम लोग यह वाइल लाएं है कि अच्छी वाइल है कि हमारी नई वायर नजर आएगी अच्छा जब इससे आप खोलेंगे तो बड़े अराम से इतियात से खोलिएगा क्योंकि यह वायर पिचक जाते ही अब यही पुराने वाला सेल हम लोग इस पे लगाएंगे हुआ है हुआ है हुआ है कि आप अप आप अप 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 कुल पर आप ने खिया धाने है कि यह जो हमारी वाइब है यह सेल के साथ प्रॉपर टच करें तो कि यह अगर टच नहीं करेगी प्रॉपर तो यह वर्ट नहीं करेगी अब यह हमने लगा दिया अब इसके साथ भी वही फॉर्मिला करेंगे यह देखें अब हमारा सेल पुश पे आए इसका मतलब हमारा जो यह जो सहल प्रॉप हमने यह यह वाईड़ चेंज कि यह वरी यह बहुत सारे लोग कहादेते हैं यह थए ठंडा हो गही है यह खोद्यू उपर आगे हैं बहुत सारे लोग कहादेते हैं मेकानिकर आपको चाहिक है क् Braun AC यह नहीं होता मसला ज्यारा तर इसी का होता है वो हमसे ज्यारा तर पैसे ले जाते हैं में ठीक है जी है इसा है जिएीजा जया झाला तर वे जो में हो है जो है जूए है आप सी जो है जुवित है है जाला ज्यार दो है है जी जड़े जला ठायर तर जा औरक्ति हया ज़ित है कि अब देख सकते हैं बड़े ही एक्तियाद के साथ इस वाइल को पूरा खोल लिए अब हम लोगी से दुबारा वापिस फिट करेंगे कि अब देख सकते पहले शैल लगाएंगे अब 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 यहां पर आपने यह ख्याल रखना है हमारा जो सेल है वह अच्छे तरीके से टाइट हो कि यह अगर अच्छे तरीके से टाइट नहीं होगा तो हमारी गैस यहां से लीप होगी जो आपको पता ही है बड़े खतरनात बात है यहां झाल झाल अब हम लोग इस वाइस की पॉजिशन जो है हमारी की पॉजिशन थर्मस्टेट के पाइलक के जो हमारा होता है उसके बिल्कुल उपर ला रहे हैं जो इस तरह आएगी जो आएगी पॉजिशन शिल्कुल यहईगी जो हमारी के जो लुजिशन थर्मस्टेशन जो हमारी के जो कि दो एताए हैं झाल झाल जो हमारी की आएगी है अपाइब आपड़ आपड़ अपाने जापने आपड़ में अपाने एक अपाने एक अपर अपर यापने उक्यों करत देखेंग अपर है अगर हमारे इलाके में कि पाकिस्तान में ज्यारा तर मसला गैस कम आती है घ्रभ गैस कम आती है तो हम लोग इस तो पॉआइं और मेरी उगधी सब्सक्राइव कि हम नहीं कुल देंगी इसके साथ हमने लगा दिया इसका एंगल हमारा बन चुका है और गाइज यहां पर अपने कोशिश यही करनी है कि यह ज्यादा से ज्यादा जो हमारा खर्मसेट है जो हमारा पाइलेट है वो उसके यह हो चुका है आप देख सकते हैं हमने क्या लेवल बनाया है और किस तरह बनाया अभी हम लोग आपको रिटेस्ट करके बताने वाले हैं अब देखिए यह हमने जलाया यह देखिए यह हमारा पाइलेट ओन वो तुका है अब देखिए बटन भी यह बटन छूट गया हमारा पाइलेट होने अब हम इससे गिजर की गैस को लेंगे अब देखिए अब हम लोग गैस खोलने वाले हैं यह हमारा पाइलेट हो गया है अब देखिए इसके इलावा मुझे कुछ मेरे दोस्तों ने पूछा था कि थर्मस्टे जो कम ज्यादा करने वाला है जिस तरह यह है इसमें से टिक की आवाज नहीं आती मैंने काफी बार सुना है कि यह ठिक की आवाज क्यू नहीं हाती उसके लिए क्या करेंगे हम लोग यह उपर वाला जो पेज हैं इस पेज को खोलेंगे यह यह से उतार के जो पीछे वाला हमारा पेज उसे हल्का सा टाइट करके जहां पर टिक की आवाज आए उसे वहीं पर चोड़ के यह बाकी spindle उपर लगा कर यह नट इसी तरह वापिस इसके उपर लगा दी देंगे ठीक है जी और दूसरी बात मेरे कुछ दोस्तों ने कहा था कि अग्याइस नहीं आती गैस बहुत कम आती यह इस तरह में आपको रुपताने वाला हूं यह पेच थर्मस्टेट के उपर यह वाला जो पेच होता है इसे हम लोग करेंगे लूज ठीक है जी यह वैसे मैं आपको यही मश्वरा दूंगा कि आप इस तरह का काम ना करें क्योंकि यह बहुत ही स्वेर काम है ठीक है यह कंपी इसके अंदर आप देख रहे हैं यह एक पेच चोटा सा ठीक है जी इससे गैस हम लोग कम या ज्यादा कर सकते हैं जिन इलाकों में गैस कम आती ह वहाँ पर यह ज्यादातर काम आता है लेकिन आप लोगों के घर अगर गैस ठीक आ रही है तो फिर आप इस पेच को मत खोले क्योंकि इन गिजर की जो स्टैंडर्ड गैस का फ्लो है वो कंपनी खुद सेट करके भीजती है तो इस वाज़ा से आप लोग यह काम मत करें मेरी खरों की यही सलाह होगी अगर यह काम करें तो किसी ग्यास गीजर मेकैनिक को साथ रखें तो फिर यह काम करें ठीक है जी तो गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमें लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा जे हमारा गेस कीजर और हमारे लिए द्यार कीजिएगा ताकर हम लोग आपके लिए ऐसे ही नई नई वीडियो और नई अव्य कर्मर आप झाल झाल